Hello friends, welcome to Riya cooking classes. My name is Rohini. Friends, आज हम बनाएंगे कंडेंस मिल्क का यूज़ करके Eggless Vanilla Cake Sponge. चलिए तो केक बनाना स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में एक बाउल में हमें लेना है 200 ग्राम दूध। 200 ml के कप से ये एक कप है। इसमें हमें ऐड करना है 1.5 TSP vinegar. ये मैंने जो कुकिंग विनेगर है वो यूज़ किया है। अब इसमें हमें ऐड करना है half TSP vanilla essence. Vanilla essence add करके इसे थोड़ा सा मिक्स करना है और 5 मिनट के लिए इसे हमें साइड में रखना है। अब हम जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स है उन्हें छान के रेडी करेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है 200 ग्राम मैदा, 1.5 TSP baking powder and half TSP baking soda. अब इन्हें हमें अच्छे से छानना है। छानने के बाद इसे भी हम थोड़ी देर साइड में रखेंगे और आगे की प्रोसीजर करेंगे। एक बाउल में हमें लेना है रूम टेम्परेचर वाला बटर 45 ग्राम। बटर फ्रिज से निकाल के तुरंत नहीं यूज़ करना है। इसमें ही हमें ऐड करना है 40 ग्राम ऑयल। यहाँ पे मैंने रिफाइंड सनफ्लावर ऑयल यूज़ किया है। ऑयल किसी भी फ्लेवर या स्मेल वाला नहीं यूज़ करना है। अब इसके अंदर हमें ऐड करना है 50 ग्राम पाउडर शुगर। अब इसे हमें 2 से 3 मिनट तक हाई स्पीड पे अच्छे से फेंटना है। अब इसके अंदर हमें ऐड करना है 240 gram condense milk. Condense milk add करने के बाद फिर से हमें ये बैटर को 2 से 3 मिनट तक हाई स्पीड पे फेंटना है। अब हमें इसके अंदर हमने जो दूध में वैनिला और विनेगर मिक्स करके साइड में रखा था उसे ऐड करना है और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ मैं हैंड विस्कर का यूज़ कर रही हूँ, आपने इलेक्ट्रिक बीटर से भी इसे मिक्स किया तो भी चलेगा। अब इसके अंदर हमने जो ड्राई इंग्रेडिएंट छान के रखे थे, मैदा, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, वो ऐड करने हैं और इसे हमें स्पैचुला से कट एंड फोल्ड मेथड से ऐसे मिक्स करना है। केक के बैटर को कभी भी ओवर मिक्स नहीं करना है। अब इस बैटर को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे टिन में पोर करेंगे। यहाँ पे ये मैंने 6-6 इंच के 2 टिन लिए हैं। ये मेरे पास 6 इंच का ज़्यादा हाइट वाला टिन है। इस टिन में ये पूरा बैटर आएगा, लेकिन जब हम ऐसे हाईटेक टिन में ज़्यादा बैटर डाल के बेक करते हैं तो उसे बेक होने के लिए बहुत टाइम लगता है और केक जो है नीचे से और साइड से बहुत बेक होता है और अंदर से थोड़ा कच्चा रहने के चांसेस होते हैं। तो जब हम हाईटेक टिन में केक बेक करेंगे तो ये सारी बातें हमें ध्यान में रखनी है। मैंने जो बैटर रेडी किया है वो 7 इंच और 8 इंच, इन दोनों टिन में परफेक्ट बैठता है। इसे हाफ केजी का स्पॉन्ज रेडी होगा।
लेकिन मुझे ज़्यादा हाइट वाला केक बनाना है तो मेरे पास ये दो टिन है 6-6 इंच के, तो इसमें मैं ये आधा आधा बैटर पोर कर रही हूँ। केक के बैटर को मैंने दोनों टिन में पोर कर दिया है। फ्रेंड्स, दही का यूज़ करके भी Eggless vanilla cake sponge की रेसिपी मैंने डाली हुई है, वो भी आप चेक कर सकते हो। अब इन केक्स को हमें प्री हीटेड OTG या माइक्रोवेव में 180 डिग्री पे 40 टू 45 मिनट बेक करना है। गैस पे भी यही सेम टाइमिंग रहेगा। इस बैटर को अगर आप 7 या 8 इंच के टिन में बेक करोगे तो उसके लिए आपको टाइम लगेगा 40 टू 45 मिनट। टिन को अच्छे से टैप करना है। अब इन केक्स को मैं 180 डिग्री पे प्री हीटेड OTG में 30 टू 35 मिनट बेक करूंगी। फ्रेंड्स, एक टिप आप हमेशा ध्यान में रखिए, जिस भी टेम्परेचर पर आपको केक बेक करना है उसी टेम्परेचर पर आपको OTG या माइक्रोवेव प्रीहीट करना है। केक बेक होने के बाद हमें OTG या माइक्रोवेव से तुरंत उन्हें बाहर निकालना है। इनके ऊपर हमें ऐसे साफ नैपकिन डाल के ऐसे ही इन्हें 15 से 20 मिनट तक छोड़ना है। केक अगर गर्म है और अगर आप तुरंत उसे डिमोल्ड करोगे तो वो केक टूट जाएगा। अब 15 से 20 मिनट हो गए हैं। अब इस केक को मैं आपको डिमोल्ड करके दिखाती हूँ। इन मेरे केक्स को थोड़ा सा डार्क कलर आया है क्योंकि बेक होने के बाद 5 मिनट तक मैंने इसे गड़बड़ी में निकाला ही नहीं बाहर, तो ये एक्स्ट्रा बेक हो गए। इनके ऐसे साइड्स लूज करने हैं और टिन को उल्टा करके ये केक हमें डिमोल्ड करना है। फ्रेंड्स, बेकिंग करते समय हमें छोटी छोटी बातों का भी ध्यान रखना पड़ता है। आप देख सकते हो ये मेरा केक 5 मिनट ऐसे ही OTG में छूट गया, तो ये साइड उसके डार्क हो गए थोड़े से, लेकिन आप देख सकते हो ये केक कितना स्पॉन्जी बना है। जब हम कंडेंस मिल्क का यूज़ करके केक स्पॉन्ज बनाते हैं तो उसका कलर थोड़ा सा येलोइश आता है। इस केक में मैंने हाफ ऑयल और हाफ बटर यूज़ किया है। आपने अगर पूरा बटर यूज़ किया तो ये जो स्पॉन्ज है, ये केक है, वो फ्रिज में रखने के बाद हार्ड हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये मेरा वीडियो आपको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। यही स्पॉन्ज का यूज़ करके आगे मैं आपको रसमलाई केक बना के दिखाऊंगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय, thank you.